नमस्कार जेहिंद आप सभी का स्वागत है दुनिया के वो दस डीप और डेंजरस होल्स आपके सामने आज प्रस्तुत हैं न्यूस चल रही थी कि एक नया मेक्सिको के कोस्ट के अगर हम थुड़ा सा बराबर में देखेंगे तो एक नया डीप ब्लू हमें होल दिखा है जिसका कलर भी वाकई में ब्लू सा दिखता है और ये 900 फीट गहरा है मेक्सिको के कोस्ट के बिलकुल इस्ट में आपको ही दिखेगा और इसका नाम रखा जा रहा है ताम जा जिसका मतलब होता है डीप वाटर मायन इसमें कहते हैं या मायन कल्चर में इसको कहा जाता है डीप वाटर खेर ये ढूंडा गया और नौस तो फीट गहरा है ऐसा पहला नहीं है और भी हमारे पास हैं आए चर्चा करते हैं तो मेक्सिको की युकांटन पेनिसुला की इस्ट में आप इस भाग में देखेंगे तो आपको मिलेगा the second deepest blue hole that we have discovered. Not only this ये जो deep blue holes होते हैं ये बड़े ही पेचिदा होते हैं लगभग coastal area में बनते हैं और कहा जाता है कि ये karst topography से काफी संब्बन रखते हैं कास्ट टोपोग्राफी में सिंक होल बनता है अगर पानी लगातार जाके कैल्शियम कार्बुनेट या मैगनेशियम कार्बुनेट को खाता जाएगा खाता जाएगा तो धीरे धीरे होल बनने लगता है जो होल आप ये देख सकते हैं आइफल टावर की हाइट लगभग अगर फीट्स में निकाली जाए तो लगभग हजार फीट के आसपास आती है अब आप समझ सकते हैं इतनी गहराई का हमें लगभग एक डीप ब्लू होल भी मिल रहा है अच्छा इसे कुछ फायदे भी है इस डीप ब्लू होल्स आर यूज सिल्ट मिलती है इनका जो हम बायो डावरस्टी पढ़ते हैं यहां के और्गानिसम्स की जब हम पढ़ाई करते हैं तब हमें पता चलता है कि यहां पे क्या खिर रहा होगा तो आइस एच के दोरान जब पूरा पानी सोख लिया गया होगा वाटर लेबल डाउन हुआ होगा तब से यह बनते आ रहे हैं और आज हमें लगबग यह 900 फीट की हाइट पे दिखते हैं खेर आपको बता दे कवायत चालू हुई थी जब हमने पहला सबसे गहरा डीब ब्लू होल ढूंडा था और यह था चाइना के पास साउथ चाइना सी 2016 में डिसकवर किया जाता है साउथ चाइना सी में बिलकुल और इसको गहरा मना जाता है डाइवर्स यहां पे डाइव करते हैं और उन्होंने कई बार यहां पे प्रेशर और आचाना से चीज़े चेंज होता पाया गया है यहां पे आपको एक और हम बताना चाहेंगे जो तीसरा आज हमारे समक्ष है वो है रेड़ सी में जब आप ट्रैवल कर रहे होंगे और आप शर्म अलशेक के पास से गुजर रहे होंगे तो आपको मिलेगा तब ब्लू होल आप देख सकते कैसे एक दम कोस्टल एरिया के प कौनसी हुई थी नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि वहां पे कौनसी हुई थी और अभी रुके रही है अभी चौथा आपके सामने आने वाला है चौथा ब्लू होल देखते हैं यह दर्वाज इसका नम दर्वीज भी है दर्वीजा भी है यह मिलता है आपको तुर गैस निकलती रही निकलते रही आज तक यह बुझ नहीं पाई है तर्वीज या दर्वाज दर्वाज गैस क्रेटर इसको कहते है यहां से मिथेन इतनी निकलती है कि क्या ही बता जाया आपको और लगबग यहां पे लोग अब डरते यह एक्स्टिंगुशी नहीं हो पा र वोटर बाडी को चूता है अच्छी खासी बॉल्टर बाडी को चूता इस के अंदर क्या है वाकई में लोग धूनने के लिए इतना अंदर चले गए कि उन्होंने इसकी गहराई अगर हम आपको बताएं, तो आप समझ सकते हैं मेरा kola super deep borehole जो है, वो 12.3 km deep है, 12.3 km deep, अगर आप मरियाना ट्रेंच में भी पहुंसते हैं, तो आप 10.9 पहुंसते हैं, तो अगर कहीं सबसे deepest point में मुझे जाना था, तो kola super deep borehole है, जो इंसानों ने खोदा है, machines का प्रयोग कर और वो खोदते खोदते रुख गए त्यूकि टेंप्रेचर अचानक से इतने ज़्यादा बढ़ने लगा कि उनको लगा कि इतना तो मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था जितना टेंपरेचर यहां पर बढ़ रहा है माउंट एवरिच को अगर आप देखेंगे तो लगभग आप 8900 मीटर या 8.9 किलो मिटर के आसपास रहते हैं अगर आप देखेंगे तो 3.9 किलो मिटर इतना डीप इसको डग इंग कर दिया था वुर्ज खलीफा इसके सामने गर आप देखेंगे तो मात्र आपको 800-900 मीटर के आसपास दिखेगा तो ठीक है, like we can understand so deep that we have dug in आगे बढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं अगला होल जो हम आपको दिखाने वाल हैं इसका नाम ही डरावना है तो यहाँ पे कुछ incidents भी हो रहे थे, लोग इसमें गिर भी जा रहे थे जिसकी बज़े से Texas के पूरे population को इस पार्ट से हटा के कहीं और shift किया गया It's in Texas, this is your devil's sinkhole और इसका नाम इसलिए रखा गया क्योंकि इसमें लोग बहुत गिर के they died तो devil's hole आपके सामने है अगला देखते हैं कि आपके सामने, we have got this great sort of sinkhole इसको आप बोलें या deep blue hole बोलें इसका नाम है DEAN विचिस अ पॉपुलर deep hole that has become a very deadly diving hot spot लोग यहाँ dive करने जाते हैं यह कहां है, बहामास दकर जाब जा सकते हैं बहामास के आपको लगभग island के पास में दिखेगा वन अब देपेस्ट underwater holes on the earth विचिस प्रेजन टुड़े, the Dean hole नीचे जरा comment करके बताईएगा कि बहामास किस area में located है आसपास कौन सी sea है और कहीं न कहीं क्या equator या tropic of cancer कोई है उसके आसपास की नहीं नीचे comment करके जरूर बताईएगा हम आगे बढ़ते हैं फिलाल और हम आपको लेके चलते है सीधे South Africa के उस area में जहां diamond की भरमार थी the Kimberly the Kimberly diamond hole और आप समझ सकते हैं यह mine area है जो आज आप देख रहें पानी भरा हुआ यह mine area है South Africa का known as the deepest bore hole and hand dug hole है यह हातों से खोदा गया यह hole है in the world with a depth of more than 700 feet सोचेगा कितने मजदूर लगे होंगे जिन्होंने इसो खोदा होगा dug hole बनाया होगा Kimberly यह रहा आपका map पे if you can see this is Kimberly चलिए आप चीज़े एक यह भी बताएगा Kimberly process हमारे UPSC के लिए बहुत important है Kimberly process क्या है नीचे comment करके जरूर बताएगा और यह भी बताएगी क्या भारत Kimberly process का भाग है यह नहीं है I would be waiting for your answer आगे बढ़ते हैं और आपके सामने है Berkeley pit Montana United States के Montana में situated है the Berkeley pit this is situated in Montana United States the former copper mining pit that has a depth of around 1780 feet 1780 feet है यह the Montana या Berkeley pit अब आप समझ सकते हैं this is such such a depth और यहां से mining की जाती थी copper की आगे बढ़ते हैं और दूसरा देखते हैं क्या है हमारे सामने यह तो देखते भी कोई डर सकता है नाम इसका glory hole and this is locally called as the glory hole there this hole is actually a spillway यह एक lake है इस lake में जब बहुत ज़्यादा पानी भर जाता है तो यहां पे अचानक से इस hole में पानी अंदर की तरफ गिरने लगता है और यह बहुत बहुत ही ज़्यादा धरावना वहाँ पे मनजर होता है this is actually a water disposal at the Monticello Dam which is made upon lake Berissa lake Berissa भी बना हुआ है यह डैम और जैसी पानी इसे बहुत भरता है यहां से निकलने लगता है यह डैम वैसे तो 1957 में complete हो गया था पर उन्तु यहां पे hole देखने के लिए लोग आज भी जाते हैं जितना पानी भरता जगे अचानक से लोग यह active हो जाता है और इसमें पानी जाने लगता है साकी वो कंट्रोल हो सके तो यह लेक बरिस्सा है आपका जिसों कहा जाता है तगलोरी hole फिर यह अभी तक के 10 हमने आपको hole दिखा है पर हम आपको बता दे भारत की चांद बावडी जिसों कहा जाता है यह दुनिया की सबसे गहरी बावडी है step well है और यह भारत में मौझूद है आपको बताना है कि यह बावडी कहां पे है किस राज्य में है और किस एरिया में है आप देख सकते क्या बहतरीन step well बनाया क्या steps बना बना के नीचे तक well है कमेंट कर कि I'll be waiting for your answers that would be all from my side कुछ आपको और भी बता दे देखिए content बहुत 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 यहां देनी कोशिश की जाती है अगर आपको लगता है कि आपको बढ़िया content चाहिए you can join us 50% off अभी आपको मिल ला है और आपको हम अपना आप दिया जा रहा है अभी किसी भी सब्सक्रिप्शन पर UPSC के बहुत बड़ी बात है यह ओफर बहुत दिन तक नहीं रहने वाला है affordability criteria बढ़ी अच्छी हो चुकी है हमारे batches चालू हो रहे 27 तारिक से आप जुड़ सकते हैं अभी भी हमारे साथ a test online and offline mock test दे के देखिए एक बार offline देना है तो डेली जैपूर पयागराच पूने और पटना में हो रहा है और अगर आपको देना है यह online तो आप register कर सकते हैं इस पर क्लिक करिए scan करिए register करिए वहां डालिएगा cmc code और आप सीध है हमारे एक group में पहुँच जाएंगे और 10% off cmc is my code that would be all from my side thank you so much take care जैहिन अपना ध्यान रखेगा पड़ते रहीएगा